कि वारे चेतर में कैंसर होस्पीटल खुले इस बात की डिमांड लगातार वारे चेतर टुखाना से आ रही थी और मैंने इसकी चर्चा मुख्यमंत्री मनहोरलाज जी से की अमारे स्वास्त मंत्री अनिलविद जी से की और पिछले कुछ महिनों से इसकी फाइल चली भी थी और आज वो फाइल मुख्यमंद्री जी के ओफिस से पास होकर के स्वास्तमंत्री अनिविज जी के ओफिस में पहुँच गई है और हमारा टोहाना का जो कैंसर ओस्पीटल है जिसकी मांग बहुत पुरानी थी वो पास हो गया है इसकी जानकारी मुझे मैं चंडिगड से निक के लिए टोहाना चेतर के नागरिकों को वधाई देता हूं और उनको शुपकामनाएं देता हूं कि विश्य में विश्य को बिमारी ना आए लेकिन अगर कैंसर की विमारी से पीडित कोई मरीज हमारे टोहाना और आसपास के चेतर में आता है तो उसको यहां पर अच्छी स उसको सुधę मिलें इस बात का पूरा परियासा मेरा और जो हमारा वर्तमान में सिवेलर उस्पिटल है समानया हस्पिटाल है इसका ही विस्तार इसमें किया जाएगा और एक आधोनिक तरीके की मसीनों से सुसजित कैंसर उस्पिर्ट तोहना में बनेगा तो क्या लगता है कि क्योंकि अभी सारी जो फाइलों के उपर जो प्रोसेस सोना था वो सारा हो चुका है बहुत जल्दी यहां पर काम कैंसर के इलाज का शुरू हो जाएगा तीकि उसके लिए भी पहले भी बहुत सारी इस परकार की जो कमिया थी उनको अमने दूर किया है और जहां तक स्टाफ की बात है समय समय पर सरकार की तरफ से रिप्रूटमेंट होती रहती हैं उसमें जतना जल्दी स्टाफ पर देश के अंदर और घरती होगा और ज्जादा स्टाफ यहां पर आएगा है लोगों की समश्याएं समश्याओं का इस प्रकार का समाधान हम यहां पर स्थानी स्थड़ पर करास के लोगा को अच्छी इलाज की इलाज की सुईधाइं यहां पर मिल सके। इसके लौटसभा की तैयरियां भर्टिजनता प्रड़्टी की पूरी हैं पूरे परदेश के अंदर जिस प्रकार के कारिकरम हमने संग्तनात्मक और राजनितिक टै किया थे एक कारिकरम हमारा लगातार अपने समय के उपर निधारी समय जो हमारा था तैस समय पर हो रहा है कि उसलोब्स आपके की तीन बनाए थे इसमें कलस्टर अनुसार जो हमारी बूद समिती शक्ति के अंदर परमुख और इससे उपर के जो कारेकरताओं की बैठके हैं उसका सिल्चिला जारी है अभी तेज तारीक को एक बैठक जो पुरक्षित्तर लोगसवा का कलस्टर है इसमें अमबाडा पुरक्षित्तर करनाफ इससार रोतक का कलस्टर है इसका होगा इस सार में होगा इसमें भारतिय जन्दा पालिटिक के राष्टे अध्यक्स अमीच्षा भी इसकारिकरम के अंदर हमारा मार्ग दर्शन करने के लिए आये इसी परकार से 26 तारीक को कमल जोती का करिकरम है जो सरकारी योजनाओं के च चला है वो 26 तारीक को उस दिन उनके घरों के ऊपर दीपक जराने का काम किया जाएगा इसको कमल जोती कारेकरम हमने नाम दिया है तो 26 तारीक को यह कारेकरम होगा और 28 तारीक को पूरे हमियाना परदेश के अंदर मंदल अनुसार कारेकरताओं की बड़ी-बड़ी बैटके ह जोगी जिसमें अवारे बूठ स्मीति तक के कारेकरता इसा लेंगे और इस इन कारेकरताओं को है देश के प्रधान मंत्री जो बड़ी-बड़ी अहां पर स्क्रीन लगाएंगे उसके मादव से कारेकरताओं को संभोधित करेंगे और रेवाडी-विधान-सभा के कारेकरताओं से देश के परधान मंत्री सीधी बात भी करेंगे उनसे सवाल लेंगे और अपनी बात कहने के बाद वहां के लोग देश के परधान मंत्री जी से सवाल भी कर सकेंगे ऐसा रिवाडी में कारेकरम हमने रखा है वहां पर वहां के मिधायक और सब परमुक लोग उ बिस्कडी का आखरी जो अमारा एक बड़ा कारेकर्म होगा हमने हर विधान्सवा में हर बूत-अनुसार पांच से जादा मौर्सेचल के वारे जो कारेकरता हैं हमारे उनकी अमने सुची बनाई है हर बूत-शे-पांच से अधिक की सुची अमारी तैयार हुई है ऐसे सब कारेकरता मिल करके विधानसवा अनुसार बोटर सैकल रेली करेंगे इसमें सब बड़े नेता विधायक मंत्री अपने विधानसवा छेतर में रहेंगे और लगवग चार से पांच गंटे की अमारी यात्राय रहेंगी तो इस प्रकार के कारिकरम हमने लोगसभा चुनाओं की तैयारी के लिए रखे हैं और इसी दोर में बहुत सारी अमारी दूसरी तैयारिया भी चल ली हैं बहुत सारे अन्यदलों के लोग जो भारती जनता पा मुख्या मंतरी मनहुलाल जी के नेतरतों में चली अर्याना प्रदेश की और केंदर की सरकार जो नरेंदर मोधी जी के नेतरतों में हमारी चली है इस सरकार की जो लोग कल्यान की नीतिया हैं विकास की योजनाएं हैं इनका लाग जो जनता तक पहुँचा है एक उसे पहले पांच के चुनाओं हम 거지ild कोर परंती सीधा रियाना की जनता से हैं की सीधन गठबंधन करने की अवश्यक्ता नहीं है झाल झाल